हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको D pharm second year का सब्जेक्ट Biochemistry, जिसका जो आपको हम चैप्टर नंबर थर्ड पढ़ा रहे थे, जिसका नाम है protein. चैप्टर नंबर थर्ड का हमने फर्स्ट पार्ट अपलोड कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से चैप्टर नंबर थर्ड का फर्स्ट पार्ट पढ़ लीजिए। और उस फर्स्ट पार्ट में हमने बताया था आपको कि protein क्या होता है, उसकी डेफिनेशन बताई थी, और जो protein का क्लासिफिकेशन होता है उसको हमने बताया था और अच्छे से डिफाइन भी किया था। और आशा करते हैं कि आप लोगों ने जिसने देखा होगा उसको समझ में भी आया होगा। दोस्तों, यह चैनल आपको hindi इंग्लिश मिक्स में नोट्स प्रोवाइड करेगा और आपके एग्ज़ाम टाइम तक आपकी पूरी हेल्प करेंगे। दोस्तों, आपको मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन, जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, वह हम ग्रुप पर भी शेयर करेंगे और उसको वीडियो में भी कन्वर्ट करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड होना है तो आपको एक साल के लिए वन नाइन्टी नाइन रुपये पे करने होंगे। उसके बाद आपको जितना भी आपका D pharm second year का सिलेबस है पूरा आपको मिल जाएगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कर दिया करो, अपने कॉलेज ग्रुप में भी वीडियो को शेयर कर दिया करो। हम आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं उनके हम फोर फोर चैप्टर को कंप्लीट करने की बहुत जल्द कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि बहुत बच्चों के सेशनल एग्ज़ाम है, तो सेशनल एग्ज़ाम में किसी के कॉलेज में थर्ड चैप्टर तक आता है या किसी के कॉलेज में फोर्थ चैप्टर तक आता है। तो हम इस प्रकार से कवर कर लेंगे सिलेबस को कि अगर किसी के कॉलेज में फोर्थ चैप्टर तक भी आता है तो वह अच्छे से अपने नोट्स तैयार कर पाएगा और अच्छे से अपनी तैयारी भी कर पाएगा। साथ में ही हम आपको जो आपका सेशनल एग्ज़ाम होंगे उसके मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन और जितने भी इम्पोर्टेंट वाले क्वेश्चन बनेंगे हम वीडियो अपलोड करेंगे और चैनल पर उसकी हम वीडियो अच्छे से उसको प्रॉपर कर देंगे। और आपको हम अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर पीडीएफ भी प्रोवाइड कर देंगे। जो स्टूडेंट व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड है उनको पीडीएफ मिल रही है। तो दोस्तों, आज हम चैप्टर नंबर थर्ड का सेकंड पार्ट पढ़ाएंगे। सेकंड पार्ट में सबसे पहले टॉपिक कवर करेंगे structureofprotein, यानी यह इतना आपके एग्जाम पर्पज़ से इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बट आपके सिलेबस में दिया गया है टॉपिक, इसलिए हम इसको कवर कर रहे हैं। तो आपका टॉपिक है जो इस protein के स्ट्रक्चर होते हैं उनको कितने टाइप से बांटा गया है, यानी protein को स्ट्रक्चर के बेस पर कितने टाइप से बांटा गया है उनके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है। तो protein को पहला टाइप है प्राइमरी स्ट्रक्चर, यानी जो protein होता है उसको प्राइमरी स्ट्रक्चर बेस पर बांटा जाता है। तो इसमें क्या लिखा है, एक एक अमीनो एसिड को जोड़कर, जब आप एक एक अमीनो एसिड को जोड़ देते हैं तो एक लॉन्ग चेन बन जाती है। यानी जो अमीनो एसिड वाला स्ट्रक्चर होता है, हमने प्रीवियस में बताया था, तो अगर आप उसको जोड़ते चले जाएंगे तो एक लॉन्ग चेन बन जाएगी जिसको कहा जाता है प्राइमरी protein. उसके बाद आपका आता है सेकेंडरी स्ट्रक्चर। सेकेंडरी स्ट्रक्चर क्या होता है protein का?
इस प्रकार के स्ट्रक्चर हाइड्रोजन बॉन्डिंग पर डिपेंड करते हैं। जो आपके सेकेंडरी स्ट्रक्चर बनते हैं वह हाइड्रोजन बॉन्डिंग से बनते हैं। उसमें जो स्ट्रक्चर तैयार होता है उसके बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड लगा होता है। और जो आपके सेकेंडरी स्ट्रक्चर होते हैं ये आपके टू टाइप के होते हैं। पहला आपका होता है अल्फ़ा हेलिक्स। अल्फ़ा हेलिक्स आपका राउंड शेप में होता है। देखिए पीछे स्क्रीन पर भी लगा है, हमने इसको स्ट्रक्चर को ड्रा किया है आप लोगों की हेल्प के लिए और आपको दिखाने के लिए। तो जो आपका अल्फ़ा हेलिक्स होता है वह राउंड शेप में होता है और जो आपका सेकेंड स्ट्रक्चर होता है वह आपका होता है वी सीट, यानी बीटा सीट की तरह होता है, यानी इसमें सीट्स होती हैं और इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग लगी होती है। तो आपको अपनी नॉलेज के लिए इन स्ट्रक्चर को देख लेना है। आपके एग्ज़ाम में इतना क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बट इसका जो क्लासिफिकेशन है, प्रोटीन का क्लासिफिकेशन है, वह बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उसको आप अच्छे से प्रिपेयर करेंगे और अच्छे से उसकी तैयारी भी करेंगे। दोस्तों हम आपको साथ-साथ में ये भी बताते चलेंगे कि आपका इम्पोर्टेंट क्या है और दोस्तों किस पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है। अगर आप मेरी वीडियो को लगातार फॉलो करेंगे तो दोस्तों लास्ट में आपकी प्रिपरेशन इतनी अच्छी हो जाएगी, बहुत अच्छी प्रिपरेशन होगी, आप अपना एग्ज़ाम जो है अच्छे से दे पाएंगे। फिर उसके बाद बात करते हैं थर्ड वाला पॉइंट है टर्सरी स्ट्रक्चर, यानी इसमें टर्सरी से पता लग रहा है यह थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है। इसमें तीन डायमेंशन होती हैं जो आपका टर्सरी वाला स्ट्रक्चर होता है। और लास्ट में आता है क्वार्टनरी स्ट्रक्चर। जो क्वार्टनरी स्ट्रक्चर होता है यह स्ट्रक्चर मल्टीपल पॉलीपेप्टाइड जो चेन होती है, पॉलीपेप्टाइड हमने आपको बताया था बॉन्ड लगता है जब आपका प्रोटीन का स्ट्रक्चर तैयार होता है, तो उसी प्रकार से इसमें पॉलीपेप्टाइड चेन से स्ट्रक्चर बनता है, पॉलीपेप्टाइड जो बॉन्ड होता है वह लगता है। उसके बाद दोस्तों इसका एग्जाम्पल है हीमोग्लोबिन। जो हीमोग्लोबिन होता है इसमें टू अल्फ़ा चेन होती हैं और टू बीटा चेन होती हैं। आपको इसका एक एग्जाम्पल याद कर लेना है हीमोग्लोबिन। कभी-कभी मल्टीपल चॉइस वाले में क्वेश्चन अगर आ जाता है कि क्वार्टनरी स्ट्रक्चर का एग्जाम्पल क्या है तो हीमोग्लोबिन को आपको लिख देना है। तो आपका जो स्ट्रक्चर वाला टॉपिक था बस इतना था, यानी आपको हमने नॉलेज दे दी कि आपके प्रोटीन के स्ट्रक्चर कितने टाइप के होते हैं, प्रोटीन का स्ट्रक्चरल बेस क्या होता है। तो पहला बताया आपको हमने प्राइमरी स्ट्रक्चर, दूसरा सेकेंडरी स्ट्रक्चर, तीसरा बताया टर्सनरी जो टर्सरी स्ट्रक्चर है, और फोर्थ वाला है आपका क्वार्टनरी स्ट्रक्चर। फिर बात करते हैं आपके इम्पोर्टेंट टॉपिक की, जो आपका प्रोटीन वाले चैप्टर का बेस है अमीनो एसिड, कि अमीनो एसिड क्या होते हैं, इनका क्लासिफिकेशन क्या होता है, उसके बारे में दोस्तों हम बात करेंगे।
तो अमीनो एसिड क्या होते हैं? अमीनो एसिड प्रोटीन को बनाता है, यानी जब अमीनो एसिड को मिला दिया जाता है तो प्रोटीन का निर्माण हो जाता है। और जो अमीनो एसिड होता है वह ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो नाइट्रोजन, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है। जो आपका अमीनो एसिड होता है वह नाइट्रोजन से मिलकर बना होता है, कार्बन इसमें होता है, हाइड्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है, और इसमें कोई साइड चेन लगी होती है जिससे मिलकर अमीनो एसिड बना होता है। उसके बाद ह्यूमन बीइंग जो होता है, यानी जो ह्यूमंस होते हैं उनके अंदर 20 अमीनो एसिड बॉडी के डेवलपमेंट और बॉडी को फंक्शन कराने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। यानी जो 20 अमीनो एसिड ऐसे होते हैं जो बॉडी के डेवलपमेंट में और बॉडी को फंक्शन कराने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, और जिसमें से जो 9 अमीनो एसिड होते हैं वह मोस्ट इम्पॉर्टेंट अमीनो एसिड होते हैं। क्योंकि जो आपके नॉलेज वाले पॉइंट है उनको हमने ऐड कर दिया है। यानी अमीनो एसिड की संख्या तो बॉडी के अंदर बहुत होती है, लेकिन जो आपके 20 अमीनो एसिड होते हैं वह आपकी बॉडी के डेवलपमेंट में और बॉडी को सही से फंक्शन कराने में अमीनो एसिड हेल्प करते हैं, और जिसमें से 9 अमीनो एसिड जो होते हैं वह बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं। फिर आपका हमने अमीनो एसिड का एक फिगर बनाया है कि अमीनो एसिड किस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है। तो दोस्तों बीच में आपका कार्बन है, उसके ऊपर कोई वेरिएबल ग्रुप लगा होगा। जैसे वेरिएबल ग्रुप का मतलब होता है जैसे हाइड्रोजन लगा होगा, सी एच थ्री लगा होगा, C H two O H लगा होगा, तो आर की जगह पर वेरिएबल कोई भी ग्रुप लगा होगा। उसके बाद इधर के लेफ्ट साइड की तरफ लगा है N H two. N H two में क्या होता है? अमीनो ग्रुप, कोई अमीनो ग्रुप ऐड होगा। नीचे की तरफ कोई हाइड्रोजन बॉन्ड उसमें लगा होगा। और लास्ट में आपका फोर्थ नंबर पर आता है सी डबल ओ एच, यानी कार्बोक्सिलिक एसिड। यानी जो आपका अमीनो एसिड होता है इसमें फोर आपके एलिमेंट्स लगे होते हैं। एक होता है वेरिएबल ग्रुप, अमीनो ग्रुप, उसके बाद हाइड्रोजन और कार्बोक्सिलिक एसिड इसमें ऐड होता है, तब आपका जो है अमीनो एसिड का फिगर बनकर तैयार हो जाता है। फिर एक आपकी डेफिनेशन है छोटी सी, किरल कार्बन। कभी-कभी कोई पूछता है तो आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो किरल कार्बन क्या होता है? चारों बॉन्ड में डिफरेंट ग्रुप जुड़े हों उसे किरल कार्बन कहते हैं। यानी जो कार्बन होता है उसके साथ में, यानी कार्बन में कितने बॉन्ड होते हैं? चार बॉन्ड लगे होते हैं। तो चार बॉन्ड जब लगे होते हैं और चारों बॉन्ड के साथ जब डिफरेंट ग्रुप कोई लगा होता है, जैसे किसी के साथ वेरिएबल ग्रुप लगा है, अमीनो ग्रुप लगा है, हाइड्रोजन ग्रुप लगा है और उसके बाद कोई कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप लगा है, तो यानी जो अलग-अलग लगे हुए हैं ना, जितने भी इसमें ग्रुप लगे हैं वो सब अलग-अलग हैं। तो एक कार्बन से जब अलग-अलग बॉन्ड लगे होते हैं, अलग-अलग प्रकार के ग्रुप लगे होते हैं, तो उसको कहा जाता है किरल कार्बन।
और आर की जगह पर हमने लिखा है, आप इसमें ग्लाइसिन को ऐड कर सकते हैं, आर की जगह पर एलेनिन को ऐड कर सकते हैं और सेरिन को भी आप ऐड कर सकते हैं। तो इतना आपका इंट्रोडक्शन हो गया अमीनो एसिड का। फिर उसके बाद बात करते हैं classification of amino acid on the basis of chemical nature. जो केमिकल नेचर के आधार पर अमीनो एसिड को कितने टाइप्स में बांटा जाता है उनका आपको क्लासिफिकेशन बताते हैं। तो पहला टाइप है neutral amino acid. Neutral amino acid क्या होते हैं? न्यूट्रल अमीनो एसिड वे होते हैं जिसमें मोनो अमीनो यानी एक अमीन हो, यानी मोनो अमीनो का मीन्स होता है जिसमें एक अमीन होता है और मोनो कार्बोक्सिलिक एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप हो, यानी ऐसे स्ट्रक्चर जिसमें एक अमीन ग्रुप लगा हो और एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप लगा हो तो उसको कहते हैं न्यूट्रल अमीनो एसिड। इनके एग्जाम्पल क्या हैं? बहुत से एग्जाम्पल हमने लिखे हैं, जैसे ग्लाइसिन, एलेनिन, सेरिन, टायरोसिन हो गया, इसमें प्रोलीन हो गया एग्जाम्पल, ल्यूसिन, आइसोल्यूसिन और ग्लूटामिन जो आपका होता है अमीनो एसिड। तो इस प्रकार से हमने इसके इतने एग्जाम्पल लिखे हैं। फिर आपका सेकंड पॉइंट आता है एसिडिक अमीनो एसिड। जो एसिडिक अमीनो एसिड होता है वह किससे मिलकर बना होता है? दोस्तों एसिडिक अमीनो एसिड वे अमीनो एसिड होते हैं जिसमें अमीनो एसिड होते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर दो बार लिख गया है अमीनो एसिड होते हैं जिसमें अमीनो एसिड होते हैं, इस प्रकार से इसमें लिख गया है। तो आपको लिखना है कि अमीनो एसिड वे अमीनो एसिड होते हैं जिसमें अमीन ग्रुप तो एक ही होता है। जो अमीन ग्रुप यानी अमीन ग्रुप आपको हमने अभी हमने बताया है, अमीन ग्रुप का मीन्स एन एच टू वाला ग्रुप, इसमें एन एच टू वाला ग्रुप तो एक ही होता है, बट जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है वह दो लगे होते हैं। Carboxylic C double O H इसमें दो लगे होते हैं। तो इसमें हमने स्ट्रक्चर भी बताया है, देखिए एन एच थ्री, उसके बाद इसमें कार्बन लगा है, उसके साथ हाइड्रोजन जुड़ा है, फिर सी डबल ओ यानी इसके साथ में एच ऊपर की तरफ लगा हुआ है। उसी प्रकार से सी डबल ओ दोबारा से इसमें लगा हुआ है, इसमें लास्ट की तरफ। ये आपका एग्जाम्पल है एस्पेरेटिक एसिड का, इसमें कार्बोक्सिलिक ग्रुप दो ऐड हैं और जो अमीन ग्रुप है वह केवल एक ही लगा हुआ है। तो ये आपका एग्जाम्पल हो गया एसिडिक अमीनो एसिड का। फिर थर्ड वाला पॉइंट है आपका basic amino acid. Basic amino acid क्या होता है? बेसिक अमीनो एसिड वे अमीनो एसिड होते हैं जिसमें कार्बोक्सिलिक ग्रुप तो एक ही लगा होता है। जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है सी डबल ओ एच वह तो एक ही लगा होता है, बट डाई अमीनो ग्रुप लगा होता है। अमीनो ग्रुप का मीन्स इसमें दो अमीनो ग्रुप लगे होंगे और प्रीवियस वाले में क्या है, उसमें दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप लगे होते हैं और इस वाले स्ट्रक्चर में आपके दो अमीन ग्रुप लगे होंगे, यानी एन एच टू या एन एच थ्री आपके दो लगे होंगे। देखिए हमने स्ट्रक्चर भी बताया है और देख लीजिए इसमें अमीन ग्रुप जो है वह इसमें दो लगे हुए हैं स्ट्रक्चर में।
इसका एग्जाम्पल है हिस्टिडीन, लाइसिन और आर्गिनिन। आर्गिनिन इसका एग्जाम्पल है, लाइसिन इसका एग्जाम्पल है, हिस्टिडीन इसका एग्जाम्पल है। तो आपको इसके एग्जाम्पल एक बार देख लेने हैं। अगर आपको स्ट्रक्चर नहीं समझ में आता है तो इतना कोई ज़रूरी स्ट्रक्चर नहीं है, बट हमने आपकी नॉलेज के लिए, आपको दिखाने के लिए इसके स्ट्रक्चर बना दिए हैं। फिर आपका इसका फोर्थ पॉइंट है, यानी फोर्थ क्लासिफिकेशन है एलिफेटिक अमीनो एसिड। इसके एग्जाम्पल हमने लिखे एलेनिन, वैलिन, ल्यूसिन, आइसोल्यूसिन। और उसके बाद फिफ्थ नंबर आता है एरोमेटिक अमीनो एसिड। एरोमेटिक में हमने टायरोसिन लिखा है और हेट्रोसाइक्लिक अमीनो एसिड इसका क्लासिफिकेशन है सिक्स नंबर का, जिसमें आपका एग्जाम्पल है प्रोलिन। तो आपके जो मेन क्लासिफिकेशन थे, एक था न्यूट्रल, एक था एसिडिक, एक था बेसिक, उसको हमने थ्योरी वाइज इसको कंप्लीट किया। और जो आपके एक दो और क्लासिफिकेशन होते हैं उनके हमने एग्जाम्पल को लिख दिया है। फिर सेकंड पॉइंट आता है classification based on the nutritional status. जो न्यूट्रिशनल होता है, न्यूट्रिशनल स्टेटस होता है, उसके आधार पर अमीनो एसिड को कितने टाइप में बांटा गया है उसको आपको डिफाइन करना है। तो उसका पहला पॉइंट है इसेंशियल अमीनो एसिड, यानी जो अमीनो एसिड बॉडी में सिंथेसाइज नहीं होते हैं, जो आपके इसेंशियल वाले अमीनो एसिड होते हैं ये बॉडी के अंदर सिंथेसाइज नहीं होते हैं, इन्हें डाइट के साथ में लेना पड़ता है, तो इनको कहते हैं इसेंशियल अमीनो एसिड। इनके एग्जाम्पल हैं tryptophan, leucine, isoleucine, valine, histidine और लाइसिन। फिर आपका पॉइंट आता है non essential amino acid. Non essential amino acid क्या होते हैं? ऐसे अमीनो एसिड जो बॉडी में सिंथेसाइज तो होते हैं, जिनको डाइट के साथ लेना नहीं होता है। जो आपके नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड होते हैं यह बॉडी के अंदर ही सिंथेसाइज होते हैं, इनको बाहर से लेने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। इनके एग्जाम्पल हो गए proline, alanine, glycine, aspartic acid और ग्लूटामिन जो आपका होता है amino acid, cysteine, serine, tyrosine इसके एग्जाम्पल हैं। फिर थर्ड वाला पॉइंट आता है न्यूट्रिशनल स्टेटस में आपका आता है सेमी इसेंशियल अमीनो एसिड, यानी ऐसे अमीनो एसिड जो बॉडी में सिंथेसाइज तो होते हैं बट कम अमाउंट में सिंथेसाइज होते हैं, यानी बॉडी के अंदर तो सिंथेसाइज तो होंगे, हमारी बॉडी के अंदर बनते भी हैं, बट इतनी मात्रा में नहीं बन पाते हैं जितनी मात्रा में हमारी बॉडी को ज़रूरत होती है। तो इनको थोड़ा सा बाहर से भी लेने की ज़रूरत होती है, इसलिए इनको कहा जाता है अर्ध इसेंशियल अमीनो एसिड, यानी जो अर्ध मीन्स सेमी मीन्स अर्ध, तो इसलिए कहा जाता है सेमी इसेंशियल अमीनो एसिड। इनके एग्जाम्पल हो गए आर्गिनिन, हिस्टिडीन।
फिर आपका क्लासिफिकेशन आता है अमीनो एसिड का, classification based on the chemical nature. Chemical nature के आधार पर अमीनो एसिड को कितने टाइप से बांटा गया है इसमें हम यह बताएंगे। यानी पहला टाइप आता है non polar amino acid. Non polar amino acid क्या होते हैं? इनको हाइड्रोफोबिक भी कहा जाता है। यानी हाइड्रोफोबिक मीन्स क्या होता है? मीन्स जो अमीनो एसिड वाटर हेटिंग होते हैं। हाइड्रोफोबिक मीन्स होता है वाटर हेटिंग, जो वाटर से घृणा करते हैं। तो आपके इनको हाइड्रोफोबिक भी कहा जाता है। और जो अमीनो एसिड वाटर से हेटिंग करते हैं इसमें आर ग्रुप पर कोई चार्ज नहीं होता है। जो आर यानी वेरिएबल ग्रुप लगा है उस पर इसमें कोई चार्ज नहीं होता है। इनके एग्जाम्पल है एलेनिन, ल्यूसिन, आइसोल्यूसिन और वैलिन। आपके एग्जाम्पल वही घुमा फिरा के वही आ रहे हैं, तो आपको अच्छे से इसको देख लेना है। फिर आता है second point, polar amino acid. Polar amino acid क्या होते हैं? ये हाइड्रोफिलिक कहलाते हैं। जो आपके पोलर वाले होते हैं ये आपके हाइड्रोफिलिक कहलाते हैं। इनको वाटर लविंग अमीनो एसिड भी कहा जाता है, क्योंकि ये वाटर के साथ ऐड हो जाते हैं, इसलिए इनको वाटर लविंग अमीनो एसिड भी कहा जाता है। और इन पर कोई चार्ज ज़रूर होता है, यानी जो आपका वेरिएबल ग्रुप are होता है इस पर कोई चार्ज होता है, निगेटिव हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है। इसका एग्जाम्पल लिखा है aspartic acid and glutamic acid पर टू निगेटिव चार्ज होते हैं, और आर्गिनिन, लाइसिन और आपका हिस्टिडीन पर तीन पॉजिटिव चार्ज होते हैं। तो इस प्रकार से आपने पोलर जो आपका अमीनो एसिड है उसका एग्जाम्पल देखा। दोस्तों जो आपका अमीनो एसिड का क्लासिफिकेशन था, यानी आपको हमने थ्री टाइप से बताया। आपको पहला वाला हमने क्या बताया था, जो आपका अमीनो एसिड का क्लासिफिकेशन है उसमें पहले हमने आपको बताया केमिकल नेचर के आधार पर अमीनो एसिड को कितने टाइप में बांटा गया, और उसके बाद आता है आपका न्यूट्रिशनल स्टेटस के आधार पर, और उसके बाद आता है आपका थर्ड वाला केमिकल नेचर दोबारा से, यानी जो पोलर होता है नॉन पोलर, उस बेस पर जो हमने बांटा है उसको कहा गया है केमिकल नेचर पर। तो आपका नॉन पोलर हमने बताया जो हाइड्रोफोबिक होते हैं, और पोलर वाले जो आपके हाइड्रोफिलिक होते हैं। दोस्तों जब आप पीडीएफ देखेंगे तो आपको पीडीएफ में बिल्कुल अच्छे से क्लियर समझ में आएगा, और आप मेरी वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद पीडीएफ अच्छे से पढ़ लीजिए, आपकी नॉलेज बहुत अच्छी हो जाएगी और आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी हो जाएगी। आप डी फार्म सेकेंड ईयर या फर्स्ट ईयर के पेपर या तो हिंदी में दे सकते हैं, आप इंग्लिश में भी दे सकते हैं। अगर आप यूपी बोर्ड के हैं तो मेरी अगर आप एडवाइस मानते हैं तो आप हिंदी में पेपर दीजिए, हिंदी इंग्लिश मिक्स में दीजिए, आपके नंबर अच्छे आएंगे, क्योंकि जितनी क्षमता होनी चाहिए वही काम करना चाहिए दोस्तों। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को साथ साथ में सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों को बताते जाइए। धन्यवाद दोस्तों।